हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं आपको बताऊंगा Project Lifecycle का Agile Model के बारे में। Agile Model जो है वो हमने आपको जैसे पहले बताया था कि एक Incremental Model होता है और एक आपका आइट्रेशन मॉडल होता है। Agile Model दोनों को साथ लेके चलता है, Incremental Model और आपके Iterative Model को दोनों को साथ लेके चलता है। इसमें एक्चुअली क्या सबसे ज़्यादा जोर इस बात पे दिया जाता है कि प्रोजेक्ट के छोटे-छोटे फंक्शनल पीसेस किए जाए, जिनको कि हम स्प्रिंट्स बोलते हैं, मतलब छोटे-छोटे स्प्रिंट्स में बांट दिया जाता है और वो हर स्प्रिंट एक functional part of the project होता है। फिर उसको डिलीवर टाइम से कर दिया जाता है और डिलीवर टाइम से करने के बाद उसके जो फीडबैक के आधार पर उसमें जो भी चेंजेस हैं उसका स्वागत किया जाता है। तो इसकी सबसे बड़ी खासियत है कि ये आखिरी समय तक अगर कोई भी चेंज की रिक्वेस्ट आती है तो उसका स्वागत करता है। इसका जो मुख्य सिद्धांत है कि कस्टमर को हमेशा अपने साथ जोड़े रखता है, प्रोजेक्ट के साथ जोड़े रखता है। यानी customer collaboration over contract negotiation is very important for the agile model. तो जब एक कस्टमर इन्वॉल्व रहता है, उसमें अपना कोलैबोरेट रहता है, तो वो इसको अपना जो यूज करता है डिलीवरेबल को और साथ-साथ फीडबैक देते रहता है, तो वो शुरू से लेकर आखिरी तक प्रोजेक्ट के साथ जुड़ा रहता है। यूजुअली Agile Model भी जैसे आपका Iterative Model और Incremental Model है सॉफ्टवेयर के लिए यूज करते हैं, ये भी यूजुअली सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट के काम ही आता है। सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट के जो प्रोजेक्ट्स हैं वो यूजुअली Agile Model से बनते हैं, ठीक है ना। तो इसमें दूसरी बात जो है, ये हमेशा ये अपना एम्फेसाइज करता है कि जो भी चेंज आ रहा है, भले लास्ट मोमेंट तक भी चेंज आए, उसको इनकॉर्पोरेट करें। ये हमेशा चेंजेस का स्वागत करता है। अच्छा, दूसरा Agile Model का जो प्रिंसिपल है, जो हमारे Team मेंबर्स हैं, ये इनके इंटरेक्शंस पर जोर देता है, ना कि प्रोसेसेस के ऊपर जोर देता है या टूल्स के ऊपर जोर देता है कि भाई नहीं हमारे ये टूल्स ही लिखना चाहिए या ये प्रोसेस लगना चाहिए। ये Team मेंबर्स के आपस के इंटरेक्शन में जो भी जिस्ट निकल के आता है उस आधार पर हमारे सॉफ्टवेयर को चेंज करता रहता है, राइट। इसका जो खास बात है डिलीवरेबल की, ये बजाय कोई डॉक्यूमेंट देने के वर्किंग सॉफ्टवेयर प्रोवाइड करता है। यानी इसको अपन कह दें कि एक कंक्रीट चीज हमको देता है, एक टेंजिबल प्रोडक्ट हमको साथ, साथ में देता है, बजाय किसी डॉक्यूमेंट के। दो Documentation is also necessary, यानी Documentation भी गलत नहीं होता है, Documentation भी बहुत जरूरी रहता है, लेकिन डिलीवरेबल के रूप में सॉफ्टवेयर मिल जाना उससे ज्यादा बेटर साबित होता है। तो ये स्प्रिंट्स के रूप में, छोटे-छोटे पार्ट्स के रूप में सॉफ्टवेयर प्रोवाइड करता जाता है रेगुलर इंटरवल्स पे।
जिससे कि उसको टाइमली फीडबैक्स मिलते जाते हैं और टाइमली वो चेंजेस को अपने सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट में इनकॉर्पोरेट करते जाते हैं, राइट। नाउ जैसा कि मैंने आपको बताया, इसका जो है रिस्पॉन्स है ना चेंजेस के प्रति वो बहुत ही अच्छा है और ये मॉडल इस प्रकार का है कि किसी भी स्टेज पर या किसी भी स्प्रिंट में कोई भी चेंज आ जाए तो इसमें चेंज करने की फ्लेक्सिबिलिटी है। तो ये फ्लेक्सिबिलिटी इसको दूसरे मॉडल से कहीं आगे पहुंचा देती है। और दूसरी बात क्या है कि कस्टमर का सेटिस्फेक्शन, Stakeholders का सेटिस्फेक्शन इससे बहुत ज़्यादा आता है, वो अपने आप को प्रोजेक्ट से जुड़ा हुआ महसूस करते हैं ना। अब दूसरी बात करें कि अगर हम इसके एडवांटेजेस की बात करें तो एजाइल मेथड की सबसे बड़ी एडवांटेज है इसकी फ्लेक्सिबिलिटी, जो ये लास्ट मोमेंट तक भी चेंज को स्वागत करता है और उनको अपना इनकॉर्पोरेट करके अपने आ, लागू करता है आपके प्रोजेक्ट में, राइट। और दूसरा क्या है कि कस्टमर का जो इन्वॉल्वमेंट है ना, शुरू से लेकर आखिर तक प्रोजेक्ट के साथ बना रहता है। तीसरा सबसे बड़ा एडवांटेज है कि ये अर्ली डिलीवरी दे सकता है अपने Deliverables की। और चौथा जो सबसे बड़ा एडवांटेज इसमें आएगा कि क्वालिटी इंप्रूव्ड है, यानी आप एक बनी बनाई लीक पर चल रहे हो, बने बनाए ढर्रे पर चल रहे हो, तो उसमें जो भी आपकी क्वालिटी है आप उसको कंप्रोमाइज करना है, लेकिन ये हर स्टेज पर क्वालिटी में इंप्रूवमेंट पर जोर देता है। अब इतना ज़्यादा एडवांटेजेस के साथ कुछ ना कुछ डिसएडवांटेजेस भी आएगी। इसकी सबसे बड़ी डिसएडवांटेज है कि हम इसको प्रेडिक्ट नहीं कर पाते हैं कि इसके आगे हमारा क्या होगा। जैसे अब हम अब इसकी कॉस्ट को प्रेडिक्ट नहीं कर पाते और टाइमलाइन को प्रेडिक्ट नहीं कर पाते कितना टाइम लगेगा, क्योंकि जैसे जैसे चेंजेस आते हैं तो चेंजेस के साथ साथ क्या कॉस्ट भी थोड़ा इंक्रीज होता है, टाइम भी इंक्रीज होता है, तो हम पहले से ही डिसाइड नहीं कर पाते हैं कि इस प्रोजेक्ट में कितना टाइम लगेगा या इस प्रोजेक्ट में कितना बजट की जरूरत है। तो ये इसकी वो है। और दूसरी सबसे बड़ी बात है कि चेंजेस को इनकॉर्पोरेट करने के लिए जो हमारे टीम मेंबर्स हैं वो भी तो स्किल्ड होना चाहिए। अब अनस्किल्ड लेबर होगा उसको तो बना जैसा काम एक बार सिखा दिया तो वो तो लकीर का फकीर जैसा वैसा ही काम करेगा। और जो स्किल्ड टीम मेंबर होगा, जो भी चेंजेस आएंगे उसके आधार पर अपनी प्लानिंग को इमीडिएट चेंज कर सकता है। तो आप लोगों ने देखा स्टूडेंट्स की एजाइल मेथड जो है बहुत ज़्यादा यूज होने वाला है, लेकिन सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट में, क्योंकि सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट में ये प्रॉब्लम आती है कि हर स्टेज पे उसमें कुछ ना कुछ चैलेंज सामने आता है, कोई ना कोई बग सामने आ जाता है जिसको कि दूर करना बहुत जरूरी हो जाता है। तो it is very best suited for our software development projects. तो आज के लिए इतना ही। आज के लेक्चर के साथ हमारा Project Lifecycle का जो चैप्टर है वो कंप्लीट होता है। हम अपने अगले लेक्चर में Project Management प्रोसेसेस के साथ आपके सामने होंगे। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।